Hello students, welcome to R S Accounting Classes. Today's we are going to discuss poem 4 class 12th Flamingo book. And ये मेरा Telegram Channel है R.S Accounting Classes, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आपको आने वाले वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहेंगी, study material, syllabus PDF, sample papers आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। So please join it. A Thing Of Beauty written by John Keats. John Keats का बर्थ हुआ था 1795 में, डेथ हुई थी 1821 में। इनका बर्थ हुआ था लंदन में, डेथ हुई थी रोम में। बहुत ही यंग एज थी, 25 इयर्स की एज में इनकी डेथ हो गई इलनेस की वजह से। ये एक इंग्लिश पोइट थे और इन्होंने एज ए सर्जन ट्रेनिंग ली थी, बट इन्होंने उसको छोड़ दिया और अपनी पूरी लाइफ है उसको पोइट्री के लिए डिवोट कर दिया। इन्हीं की एक पोएम थी जिसका टाइटल था Endymion a poetic romance. Endymion a poetic romance, उसी पोएम में से कुछ लिरिक्स को लिया गया है A Thing Of Beauty में। अब हर किसी पर्सन के लिए ब्यूटी की डेफिनेशन अलग हो सकती है, बट हमें अपने पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचना, ऑथर ने क्या पॉइंट ऑफ व्यू सोच के पोएम को लिखा है हम उसको डिस्कस करेंगे। तो इस पोएम में जो ऑथर हैं John Keats हैं, वो नेचर की ब्यूटी के बारे में बात करते हैं, प्रकृति की सुंदरता। बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है, चलिए डिस्कस करते हैं। A thing of beauty is a joy forever. Thing of beauty यहाँ पे क्या है? नेचर। तो अब यहाँ पर ऑथर कहते हैं कि नेचर से मिलने वाली खुशी है, जॉय है, वो फॉरएवर है, हमेशा के लिए है। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेज, जो प्रकृति की खूबसूरती है वो इंक्रीज होती रहती है, बढ़ती रहती है। It will never pass into nothingness, और ऐसा कभी भी नहीं होता कि जब हम नेचर के साथ कनेक्ट होते हैं तो हमें कुछ न कुछ बेनिफिट मिलते हैं, हमारा जो टाइम है वो वेस्ट नहीं होता। तो अब यहाँ पर ऑथर की परसेप्शन यही है कि जब हम नेचर के साथ कनेक्ट होते हैं उससे जो हमें बेनिफिट मिलते हैं, जो खुशी मिलती है वो फॉरएवर होती है, हमेशा के लिए होती है, वो खुशी कभी भी कम नहीं होती। इनफैक्ट उसकी जो लवलीनेस है, खूबसूरती है, वो इंक्रीज होती है।
दूसरी साइड जो खुशी हमें मटेरियल थिंग्स से मिलती है, फॉर एग्जांपल कि एक मोबाइल फ़ोन था जिसको आपने एडवर्टीज़मेंट में देखा, उसके फीचर्स को देख के, लुक को देख के आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो गए और अज्यूम करो कि आपको टू या थ्री डेज़ के बाद वो फ़ोन आपको मिल जाता है। उसके बाद आप उस फ़ोन को यूज़ करना स्टार्ट कर देते हो, बट जैसे जैसे टाइम बीतता है या फिर मार्केट में कोई न्यू फ़ोन आ जाता है न्यू फीचर्स के साथ, तो आपका जो मन है पुराने वाले फ़ोन से उतर जाता है, भर जाता है और नए फ़ोन की तरफ आप फिर से अट्रैक्ट हो जाते हो। तो ऑथर यही कहना चाहते हैं कि जो खुशी हमें मटेरियल थिंग्स से मिलती है वो टाइम के साथ फीकी पड़ जाती है और डिक्लाइन हो जाती है, कम हो जाती है। बट जो खुशी हमें नेचर से मिलती है वो कभी भी कम नहीं होती, उससे मिलने वाली खुशी हमेशा के लिए है, forever. But will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. In lines में ऑथर ने हमें नेचर से मिलने वाले बेनिफिट्स के बारे में बताया। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने नेचर से मिलने वाली खुशी को कंपैरिजन किया, a bower quiet for us. Bower means a shady place under the tree. Short में आप कह सकते हो छाया। बावर मीन्स छाया। अब जो जैसे हमें खुशी मिलती है नेचर से, उसको कंपैरिजन कर दिया छाया से। एक पेड़ के नीचे बहुत ही ज़्यादा गर्मी में जब आप वहाँ पे बैठ जाओगे ठंडी ठंडी हवा में, तो जो छाया से आपको शांति मिलेगी, वैसे ही आपको नेचर के साथ कनेक्ट होने से मिलती है। A sleep full of sweet dreams, जब आप नेचर से कनेक्ट होते हो तो आपको जो एक बहुत ही प्यारी सी नींद है वो मिलती है, और वो नींद कैसी है, मीठे मीठे सपनों से भरी हुई। हेल्थ, हेल्थ भी आपकी अच्छी होगी। क्वाइट ब्रीदिंग, आप जो सांस है वो भी अच्छे से ले पाओगे। तो हमें यहाँ पे चार बेनिफिट मिलते हैं, bower quiet for us, sleep full of sweet dreams, health and quiet breathing. Therefore on every morrow are we wreathing. अब यहाँ पर इसी चीज़ से कनेक्ट करते हुए कि जब हमें नेचर से इतने सारे बेनिफिट मिलते हैं, इसीलिए हम हर रोज, morrow means following day, wreathing means encircle, यानी कि हम हर रोज़ नेचर के साथ कनेक्ट होते हैं, किसी न किसी वे से हम अर्थ के साथ जुड़ते हैं। अब इस स्टैंजा में जो राइमिंग स्कीम यूज़ हुई है वो है A A B B C C. यहाँ पे फॉर एवर नेवर राइम कर रहे हैं, कीप स्लीप राइम कर रहे हैं, ब्रीदिंग रीदिंग ये राइम कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर लिटरेरी डिवाइस यूज़ हुआ है मेटाफोर।
मेटाफोर क्या होता है? जब किन्हीं दो इनडायरेक्ट थिंग को कंपेयर किया जाता है। तो अब यहाँ पर नेचर से मिलने वाली खुशी को अब बावर क्वाइट फॉर अस इसके साथ कंपेयर किया, इसी वजह से यहाँ पर डिवाइस यूज हो गया metaphor. A flowery band to bind us to the earth, spite of despondence of the inhuman dearth, of noble natures of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching. Flowery band to bind us to the earth, यानी कि यहाँ पे ऑथर कहना चाहते हैं अर्थ में जो हमें चीज़ें मिलती हैं, नेचुरल थिंग्स मिलती हैं, वो सभी क्या एक फ्लावर बैंड के जैसे हैं जो हमें अर्थ के साथ कनेक्ट करती हैं, बाइंड करती हैं। स्पाइट शॉर्ट फॉर्म है इन स्पाइट, यानी कि के बावजूद। ऑफ डेस्पोंडेंस, डेस्पोंडेंस का मीन है यहाँ पे डिप्रेस्ड। इन ह्यूमन डर्थ, इसका मतलब होता है cruel behaviour. Of noble natures, यानी कि जो अच्छे व्यक्ति हैं उनकी कमी। Of gloomy days, gloomy means sad. तो अब यहाँ पर देखो फर्स्ट स्टैंजा में ऑथर ने हमें बताया था कि नेचर से मिलने वाली खुशी फॉरएवर है, उससे हमें काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, इसीलिए हम अपने आप को हर रोज़ कनेक्ट करते हैं अर्थ के साथ, राइट। लेकिन यहाँ पर ऑथर साथ में ये भी कहते हैं कि इसके अलावा धरती पर डिप्रेशन भी है, क्रूअल बिहेवियर वाले पर्सन्स भी हैं, अच्छे लोगों की कमी भी है, बुरे दिन भी हैं, अनहेल्दी इन्वायरमेंट भी है, ओवर डार्कन्ड वेज भी हैं। यानी कि हम अपने टारगेट्स को, गोल्स को अचीव करने के लिए तो बहुत बार जो गलत रास्ते होते हैं उनको अडॉप्ट कर लेते हैं, जो हमें अंधेरे की तरफ लेके चले जाते हैं। यस, हाँ, इन स्पाइट ऑफ ऑल, यानी कि यहाँ पे ऑथर अग्री करते हैं। एक तरफ तो उन्होंने नेचर की खूबसूरती के बारे में बात करी, दूसरी साइड वो रियलिटी के बारे में कि दूसरी साइड एक ये भी माहौल है जहाँ पर जो, अ, पर्सन्स है वो डिप्रेशन में है, तनाव में है, अच्छे लोगों की कमी है, दुख ही दुख है, अनहेल्दी इन्वायरमेंट है। बट साथ में यहाँ पे कहते हैं ये इस बात से अग्री होने के बाद in spite of all some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. अब यहाँ पर ऑथर कहते हैं कि हाँ, धरती पर जो बुरी चीज़ें भी हैं बट ब्यूटी के रूप में कुछ शेप हैं, कुछ थिंग्स अवेलेबल हैं जो हमें बुरे बुरे ख्यालों से दूर लेके जाती है, गलत रास्तों पे जाने से हमें दूर लेके जाती है। उसकी बात की। अब इस स्टैंजा में जो राइमिंग स्कीम यूज हुई है वो है A A B B C and C. Earth dearth rhyme कर रहे हैं, डेज वेज राइम कर रहे हैं, ऑल पोल राइम कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर लिटरेरी डिवाइस यूज हुआ है एलिट्रेशन।
एलिट्रेशन क्या होता है? जब टू कॉन्जिक्यूटिव वर्ड्स में कॉन्सोनेंट साउंड है वो रिपीट हो। जैसे यहाँ पर नोबल नेचर्स, तो जो न साउंड है वो रिपीट हुई है, इसी वजह से यहाँ पर डिवाइस यूज हो जाएगा एलिट्रेशन। ऐसे ही सम शेप, तो यहाँ पे जो स साउंड है वो रिपीट हुई है, इस वजह से यहाँ पर डिवाइस यूज हो जाएगा alliteration. Such the sun the moon, trees old and young, sprouting a shady boon for simple sheep, and such are daffodils. With the green world they live in and clear rills, that for themselves a cooling covert make gainst the hot season the mid forest break. अब लास्ट स्टैंजा में हमने पढ़ा था कि ऑथर ने कुछ ब्यूटी शेप के बारे में बात की। अब इस स्टैंजा में वो एक्सप्लेन करते हैं कि नेचर के यानी कि अर्थ पर हमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो मिलती हैं और जिनको इन ऑथर ने A Thing Of Beauty कहा। जैसे सन, तो सन से हमें एनर्जी मिलती है, एक नई होप वो मिलती है। मून, जिसको देख के हम रिलैक्स फील करते हैं। ट्रीज ओल्ड, अब चाहे पेड़ नए हो या फिर पुराने। Sprouting a shady boon, boon का मतलब होता है ब्लेसिंग्स, वरदान। फॉर सिंपल शिप, जो आसपास हमारे जितने भी थिंग्स हैं, यहाँ पे सन है, मून है, पेड़ चाहे पुराने हो चाहे नए हो, ये सभी क्या है हमारे लिए एक वरदान की तरह हैं, ब्लेसिंग्स हैं जो हमें गॉड से मिली हैं। डेफोडिल्स, डेफोडिल्स का मतलब होता है फ्लावर्स। ये डेफोडिल्स हैं जो आपको इस इमेज में दिखाई दे रहे हैं। तो आसपास हमारा जो वर्ल्ड है जिसमें हम रहते हैं वो ग्रीन वर्ल्ड है, हरा भरा है। क्लियर रील्स, क्लियर रील्स को यहाँ पर ऑथर ने इमेजिन करके बताया है जो रिवर स्ट्रीम्स होती हैं, जैसे समुंदर से जो नदियाँ हैं वो निकलती हैं, जगह जगह पर वो जाती हैं। अब जो क्लियर रील्स है वो अपना वो बना लेती है, गड्ढे बना लेती है और वहाँ पे जो पानी है वो स्टॉक कर जाता है। That for themselves a cooling covert make, और जिस वजह से वो क्या होता है, जैसे ही गर्म सीजन आता है, गर्मियों का टाइम आता है, वहाँ पर जो ये ठंडक पैदा कर देती है, क्योंकि जो पानी है वो गड्ढों में इकट्ठा हो जाता है, जिस वजह से जो धरती है वो ठंडी हो जाती है। द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, अब मिड फॉरेस्ट ब्रेक का क्या मतलब है वो हमें नेक्स्ट लाइन में पता चलेगा। तो अभी यहाँ पर ऑथर ने कुछ ब्यूटीफुल थिंग्स के बारे में बात करी, सन के बारे में, मून के बारे में, ट्रीज के बारे में, डेफोडिल्स के बारे में, क्लियर रील्स और यहाँ पर फॉरेस्ट।
इस स्टैंजा में जो राइमिंग स्कीम यूज हुई है वो है A A B B C and C. Moon boon rhyme कर रहे हैं, डैफोडिल्स रील्स राइम कर रहे हैं, मेक ब्रेक राइम कर रहे हैं। और यहाँ पर जो लिटरेरी डिवाइस यूज़ हुआ है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन क्या होता है? जब टू कॉन्जिक्यूटिव वर्ड्स में कॉन्सोनेंट साउंड है वो रिपीट हो। जैसे यहाँ पर सिंपल शीप राइम कर रहे हैं, मतलब कि स साउंड है वो रिपीट हुई है, सिंपल शीप स साउंड। कूलिंग कोवर्ट, यहाँ पे जो क साउंड है वो रिपीट हुई है, इसी वजह से यहाँ पर डिवाइस यूज हो जाएगा एलिट्रेशन। और यहाँ पर एक और डिवाइस यूज हुआ है इमेजरी। तो यहाँ पे फ्लावर्स को ऑथर ने डैफोडिल्स कहा, रिवर्स को क्लियर रील्स कहा, इसी वजह से यहाँ पर जो डिवाइस यूज हो जाएगा imagery. Rich with a sprinkling of fair musk rose blooms. अब लास्ट में हमने पढ़ा था द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, यानी कि यहाँ पे जो फॉरेस्ट है वो ब्रेक है। रिच विद यानी कि यहाँ पे ऑथर कहना चाहते हैं कि जो फॉरेस्ट हैं जो अलग-अलग पार्ट्स में बटे हुए हैं, वो उन फॉरेस्ट में sprinkling of fair musk rose blooms. Musk rose blooms क्या होते हैं? देखो ऐसे वाले फ्लावर्स, इनकी जो फ्रेगनेंस है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो यहाँ पे ऑथर बताते हैं कि इन फ्लावर्स की वजह से हर जगह पे जो फ्रेगनेंस है वो फैली हुई है, जिससे नेचर की ब्यूटी और भी ज़्यादा प्योरीफाई हो गई है। And such too is the grandeur of the domes we have imagined for the mighty dead, all lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heaven's brink. Grandeur means महान योद्धा, immortal means dying, never dying, जो कभी भी नहीं मरता। अब इस स्टैंजा में भी जो ऑथर है अपनी जो पॉइंट्स हैं उनको डिस्क्राइब करते हैं, जो ब्यूटीफुल थिंग्स हैं उन्हीं के बारे में बता रहे हैं हमें। तो यहाँ पर जो फेयर मस्क रोज ब्लूम्स हैं उनको थिंग ऑफ ब्यूटी कहा, साथ में जो ग्रैंड्योर महान योद्धा हैं उनको भी यहाँ पर ऑथर ने थिंग ऑफ ब्यूटी कहा, जिन्होंने अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर दिया देश के लिए और ह्यूमैनिटी के लिए। और उन सभी प्यारी प्यारी कहानियों को जो हम बचपन में सुनते आए हैं बचपन से या फिर पढ़ते हैं, जो आपकी दादी ने नानी ने आपको सुनाई होगी या फिर किसी बुक में आपने पढ़ी होंगी, उन सभी पुरानी कहानियों को जो, अ, परियों की कहानियाँ होती हैं, राजा रानी की कहानियाँ, उनको यहाँ पर A Thing Of Beauty कहा। साथ ही में यहाँ पर जो पानी यानी कि जो पर्वत से पानी गिरता है फाउंटेन से, जैसे यहाँ पर ये ब्रिंक क्या होता है? एज, किनारा। अब ये जो चीज़ें हमें मिली हैं अर्थ से, ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं और हमारे लिए ब्लेसिंग्स हैं, गॉड ने हमें दी हैं और इनकी जो ब्यूटी है वो इंक्रीज होती रहती है। और इस स्टैंजा में भी जो लिटरेरी डिवाइस यूज़ हुए हैं, सबसे पहले हम राइमिंग स्कीम की बात करते हैं। यहाँ पर राइमिंग स्कीम यूज़ हुई है A A B B C C. Blooms dooms rhyme कर रहे हैं, डेड रेड राइम कर रहे हैं, ड्रिंक ब्रिंक राइम कर रहे हैं। और यहाँ पर जो डिवाइस यूज़ हुआ है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन क्या होता है? जब टू कॉन्जिक्यूटिव वर्ड्स में कॉन्सोनेंट साउंड है वो रिपीट हो, जैसे यहाँ पर हैव हर्ड, तो जो ह साउंड है वो रिपीट हुई है, इसी वजह से यहाँ पर डिवाइस यूज़ हो जाएगा एलिट्रेशन। तो बेसिकली इस पोएम के थ्रू जो पोएट हैं वो हमें कनेक्ट करना चाहते थे नेचर की खूबसूरती के साथ। वो हमें, हमें एहसास दिलाना चाहते थे कि हमें गॉड से इन सभी थिंग्स को लेकर के, यानी कि जो मून के रूप में, सन के रूप में, ट्रीज़ के रूप में, फाउंटेन के रूप में, मस्क रोज ब्लूम्स, जो ग्रैंड्योर हैं, लवली टेल्स हैं, ये सब हमारे लिए क्या है? ब्लेसिंग्स हैं, वरदान हैं। यहीं पर हमारी पोएम का एंड होता है। I hope कि आपको ये पोएम अच्छे से समझ आई होगी। अगर फिर भी किसी को डाउट हो वो नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। Thanks for watching. Like, share and subscribe. Bye bye.